नमस्कार मित्रों PSSM BLESSINGS परिवार से मैं मिशा गुप्ता, डेना मरियम जी की पुस्तक Rukmani Aur Kaalchakra Ka Pher के ऑडियो 114 में आप सबका हार्दिक स्वागत करती हूँ। सुजाता अभिषेक को मेनका की मृत्यु का समाचार सुना रही है। आइए अब सुजाता से आगे सुनते हैं। मैं धीरे धीरे बोल रही थी, आशा करते हुए कि वह समझेगा, परंतु उसका मुख बिना अभिव्यक्ति का था और मैं भी नहीं बता सकती थी कि क्या उसने मेरी बातों को पूर्णतः समझा। उसका एकमात्र उत्तर था तो वह इस अपमान के विषय में नहीं जानेगी। यह उस तरह से अच्छा है। अभिषेक, कोई अपमान नहीं है। कृपया ऐसा कहना बंद करो। मैंने विनती की। इस समय मेनका तुम्हारे घर लौटने पर तुम पर बहुत गर्वान्वित अनुभव कर रही है। उसे केवल तुम्हारी सुरक्षा की परवाह थी। अगले कुछ दिनों तक हम तीनों ने अपना संपूर्ण ध्यान अभिषेक पर केंद्रित कर दिया, परंतु उसकी मानसिक स्थिति में कोई सुधार नहीं हो रहा था। कुछ दिनों तक उसे स्मरण रहता कि मेनका हमारे मध्य नहीं रही है, किंतु अन्य दिनों में वह घर में उसकी खोज करने लगता। कभी कभी वह संपूर्ण रात जागता और वह दिन फिर से जीता जब वह अभिमन्यु के निर्दयी वध का साक्षी था। यह स्मृति उसे सताती रही और मैं इसे मिटाने के लिए कुछ भी नहीं कर सकी। यही तो युद्ध की विरासत है, मैंने सोचा। विनाशकारी स्मृतियाँ जो जीवित लोगों के मस्तिष्क में बनी रहती हैं। मुझे गहन अवसाद से बचाने वाली एकमात्र बात थी अपने मित्र के साथ वन में बिताई गई अद्भुत रात की स्मृति। वह जागरूकता जो उस रात मुझ पर छा गई थी, वह अब केवल एक स्मृति थी। एक स्मृति जिसे मैं विशेष रूप से अपने पास रखती जब मैं एकाकी होती। जब मैं बिस्तर पर लेटती तो मैं अपने मन में उस स्थान की यात्रा करती जहाँ हम अग्नि के पास साथ बैठे थे। रात के छोटे छोटे घंटों में मैं उन सभी बातों को स्मरण करने का प्रयास करती जो उसने मुझसे कही थी, जिन्हें मैंने पूर्ण रूप से समझ लिया था जब मैं उसके साथ थी।
परंतु उसकी अनुपस्थिति में मैं उसके शब्दों को नहीं समझ सकी या स्मरण रख सकी और मैं उस आनंद में उत्थान को भी नहीं बना सकी जिसे मैंने अनुभव किया था। जो चीज़ मेरे साथ बहुत स्पष्ट रूप से बनी रही, वह उसकी दयालु दृष्टि और उसकी शांतिपूर्ण उपस्थिति थी और वह प्रभाव जो उसने मुझ पर डाला था। मेरे हृदय को ऐसी आंतरिक तपन से भर दिया था। हर रात जब मैं सोती थी तो उसकी छवि मेरे मन के नेत्रों के समक्ष उभर आती थी। परंतु प्रतिदिन प्रातः मुझे फिर से अभिषेक की चिंताजनक स्थिति का सामना करना पड़ता था। युद्ध समाप्त हो चुका था और जो कुछ लोग बचे थे, वे घर लौट रहे थे। कहा जाता था कि महाभारत की विशाल भूमि के चारों ओर से दस लाख से अधिक योद्धाओं की मृत्यु हो गई थी, उत्तर से लेकर दक्षिण तक। मृत्यु राज्यों में समान रूप में फैली थी, किसी को नहीं छोड़ा था, परंतु पांडव विजयी हुए। युधिष्ठिर कुरु भूमि के नए महाराज थे। अंधे धृतराष्ट्र महाराज के कई पुत्र मर चुके थे। पाँच पांडव भाई बच गए थे, किंतु उनके सभी पुत्रों की मृत्यु हो चुकी थी। दोनों पक्ष शोक में थे, परंतु मुझे यह संतोष था कि यह सब समाप्त हो गया था। एक दिन जब मैं काशनी के साथ बैठी थी तो उसने मुझसे कहा, अपने पुत्रों की हार के अलावा अर्जुन को अंत में अपने बड़े भाई का वध करना पड़ा। कौन सा भाई? मैंने आश्चर्य में पूछा। सभी पांडव बच गए हैं। उसे मारने के पश्चात उसने जाना कि कर्ण एक महान योद्धा जो दुर्योधन के पक्ष से लड़ रहा था, उसका बड़ा भाई था। कुंती रानी ने उसे अपने विवाह से पहले जन्म दिया था। वह सूर्य देव की कृपा से एक मंत्र के माध्यम से उत्पन्न हुआ था। यह एक महान रहस्य था जिसे उन्होंने कई वर्षों तक छिपाए रखा था। तो देखिए अम्मा, इस युद्ध में देवताओं की भी भागीदारी थी। उसकी माँ ने उसे एक टोकरी में डाल दिया था और वह एक सारथी के परिवार द्वारा पाया और पाला गया था। संपूर्ण कथा अब तक छिपी हुई थी। छल कपट की आवश्यकता हमारे समय का प्रतीक लगती है।
इस युद्ध के कारण कितनी सारी त्रासदियाँ उत्पन्न हुई हैं। मैंने विचार किया। परंतु जैसा कि एक प्रिय मित्र ने कहा है, अब प्रकाश अथवा अंधकार के मध्य संतुलन है और अंधकार को प्रकाश को परास्त करने की अनुमति नहीं दी गई है। नितांत सत्य। अम्मा, ईशान को कुछ सप्ताह के लिए इंद्रप्रस्थ लौटना होगा, परंतु मैं आपके साथ रहूँगी और मातुला की सहायता करूँगी। सामान्यतः मैं इस बात पर बल देती कि काशनी ईशान के साथ लौट आए, परंतु मैं उसकी उपस्थिति के लिए आभारी थी और उसकी बहुत आवश्यकता थी, इसलिए मैंने कोई आपत्ति नहीं की। अभिषेक अभी भी घर छोड़ने को मना कर रहा था, इस भय से कि कदाचित वह उन योद्धाओं के परिवारों का सामना कर सकता है जो नारायणी सेना के साथ लड़ते हुए मर गए थे। मैंने उसके मन को भार मुक्त करने का पूर्ण प्रयत्न किया, परंतु काशनी के बिना मैं इससे निपट नहीं सकती थी। मेरे भीतर भविष्य के विषय में सोचने का सामर्थ्य नहीं था, किंतु मुझे पता था कि आगे चलकर उसे अथवा ईशान को इंद्रप्रस्थ में अपने जीवन में वापस लौटना होगा और मैं अभिषेक की मानसिक स्थिति के साथ निपटने में सक्षम नहीं अनुभव कर रही थी। कुछ सप्ताहों के पश्चात काशनी ने मुझे बताया कि ईशान अभी अभी लौटा है और वह उस दंपति को ले आया था जिन्होंने उसकी देखभाल की थी उन वर्षों में जब वह इंद्रप्रस्थ में एक युवा नर्तक के रूप में था। मैं अभिषेक के कक्ष में बैठी थी, उसे बोलने के लिए उकसाने का विफल प्रयास कर रही थी जब वह मुझे यह बताने के लिए प्रकट हुई। मेरे भाई की स्थिति से उसे बाहर निकालने के लिए आवश्यक कौशलों से वंचित मैं गहनता से निराश और दुखी थी और मैं लाचार अनुभव कर रही थी। काशनी, अभी वह समय नहीं है कि मैं उनसे मिलूं। मैं जानती हूँ कि मैंने ऐसा करने का वचन किया था, किंतु अभी नहीं जब मेरा भाई इस स्थिति में है, मैंने दृढ़ता से कहा। ईशान उन्हें यहाँ क्यों लाया है? ठीक उसी क्षण मेरा पुत्र प्रकट हुआ और मुझसे अनुरोध किया कि मैं उनका स्वागत करने जाऊँ। ईशान, तुम्हें उन्हें अब यहाँ लाना नहीं चाहिए था जब तुम्हारी मातुला ऐसी स्थिति में है, मैंने विरोध किया।
मैं उन्हें कैसे समझाऊँगी? वैसे भी मेरे पास अपने भाई की देखभाल के अलावा किसी और विषय के लिए ऊर्जा नहीं है। तुम्हारी उन्हें यहाँ लाने की सोच क्या थी? मैंने कठोर स्वर में डांटा। उनके लिए एक अतिथि गृह ढूंढो। अम्मा, वे एक वृद्ध दंपति हैं और केवल आपसे मिलने के लिए उन्होंने इतनी लंबी यात्रा की है। उन्होंने इतने वर्षों में मेरे लिए बहुत कुछ किया है। क्या आप बस उनका अभिवादन करने के लिए नहीं आ सकती? उसके स्वर दबे और विनती भरे थे। अचानक माता की कठोर अभिव्यक्ति मेरे मन में उभरी और मैंने कई वर्ष पहले की उनकी कठोर ध्वनि सुनी। क्या तुम्हारे भीतर दया नहीं है सुजाता? उन्होंने मेरे मेनका के प्रति व्यवहार को लेकर पूछा था। मैं जानती थी कि यदि मेनका यहाँ होती तो वह निश्चित रूप से इस वृद्ध दंपति का स्वागत करती, चाहे अभिषेक की स्थिति जैसी भी हो। मैं यह समझते हुए मृदु हो गई कि दंपति पहले से ही यहाँ थे। कार्य हो चुका था। ईशान को दोष देने का कोई उपयोग नहीं था। जब मैं झिझक रही थी तो मैंने काशनी और ईशान को दृष्टि बदलते हुए देखा और मैं जान गई कि मैं उन्हें निराश नहीं कर सकती। ठीक है, मैं एक प्रसन्न मुख बनाकर उनसे कुछ समय के लिए मिलूँगी। जाओ मातुली, मैं मातुला के साथ रहूँगी। काशिनी ने दृढ़तापूर्वक निवेदन किया। जब मैं उठी तो ईशान के मुख पर सुख की झलक आई। मैं धीरे धीरे उसके पीछे पीछे कक्ष से बाहर निकली और गलियारों में उतरी जहाँ हमारे अतिथि प्रतीक्षा कर रहे थे। जैसे जैसे मैं समीप आ रही थी, मैंने वृद्ध दंपति की झलक देखी जो प्रवेश द्वार पर खड़े थे। मुझे लगा कि मैंने महिला को पहचाना। वह विवाह में थी, इंद्रप्रस्थ के नर्तकों के साथ बैठी थी, परंतु अंधकार था और मैंने अधिक ध्यान नहीं दिया था। जैसे जैसे मैं निकट आ रही थी, मैं उनके पतले और सुंदर रूप को पहचानना और सतर्कता से उनके श्वेत केशों को, जो बहु चोटी बनाकर और एक अद्वितीय शैली में बंधे हुए थे, उनकी उत्कीर्ण की हुई विशेषताएँ और गरिमामय स्थिति को देखा।
उनमें निश्चित रूप से एक नर्तकी का भाव था। वह वही थी जिनके विषय में मेनका ने बताया था, जो रोई थी जब मैंने ईशान के विवाह पर अपनी माँ का उल्लेख किया था। मैं ठहर गई और चुपचाप खड़ी रही, उनसे कुछ कदम दूर। जैसे जैसे मैं धीरे धीरे ये समझने लगी कि मैं उन्हें केवल विवाह के कारण ही नहीं जानती। मेरे मन की भूमिगत गहराइयों से बचपन की छवियाँ उभर आईं। एक युवा माँ की छवियाँ जो मुझे गोद में लेकर और मुझे गले लगाती, हंसती और मुझे कथाएँ सुनाती। एक नर्तकी की छवियाँ जिनकी मैंने इतनी प्रशंसा की थी और जिनके अनुसार मैंने स्वयं को ढालने का प्रयत्न किया था। जैसे जैसे चित्र तेज़ी से आ रहे थे, मैं पीछे हट गई, अनिश्चित कि मैं क्या अनुभव कर रही थी। कक्ष में मौन छाया हुआ था। मेरे मन में मैंने माता के शब्द सुने और मेरा उत्तर भी। अपनी माँ के साथ शांति बनाने का मेरा वचन। किंतु वह माँ दूर थी, कदाचित जीवित भी नहीं। तो फिर यह कौन थी जो मेरे समक्ष खड़ी थी, आँसू बहाती हुई, वर्षों के वियोग की पीड़ा इतने स्पष्ट रूप से उनके मुख पर उकेरे हुए, उनकी सुंदरता पर मलिनता और बुढ़ापा ला रहे थे। उस समय मैंने अपने क्रोध, अपने रोष के विषय में नहीं सोचा, बल्कि केवल उनकी कठिनाइयों के विषय में सोचा जो उन पर बीती थी। मैंने उन्हें अंतिम बार तब जाना था जब वह यौवन से दीप्तिमान थी। अब वह मेरे सामने एक वृद्ध महिला के रूप में खड़ी थी। मैं जमी हुई रह गई, पूर्णतः समझने में असमर्थ, जब तक मैंने उन्हें धीरे से मेरा नाम बुलाते हुए सुना। मालिनी, जो बोझ मुझे इतने समय से दबा रहा था, उसे छोड़ते हुए मैं अपनी माँ की बाहों में दौड़ी। मित्रों, सुजाता का अपनी माँ से मिलन कैसा होगा, जानेंगे अगली कड़ी में। धन्यवाद।